प्रेज लॉर्ड मैं ShivShankartiwari आज एक और विषय आपके सामने रखना चाहता हूँ। ये है प्रकाशित वाक्य में वर्णित उन चार घोड़ों के बारे में जो कि अंत के समय में छोड़े जाएँगे या ऑलरेडी छोड़ दिए गए हैं। ये मैं परमेश्वर की ये जो बात है ये आपके मैं मनन के लिए छोड़ देता हूँ। इसके लिए हम पढ़ेंगे प्रकाशित वाक्य की किताब, उसका छठवां अध्याय और उसकी कुछ आयतें। यहाँ पर हम पहले दूसरी आयत पढ़ेंगे छठवें अध्याय की, वहाँ पर इस प्रकार से लिखा है, और मैंने दृष्टि की और देखो एक श्वेत घोड़ा है और उसका सवार धनुष लिए हुए है और उसे एक मुकुट दिया गया और वह जय करता हुआ निकला कि और भी जय प्राप्त करे। कुछ लोग सोचते हैं ये श्वेत घोड़ा है अर्थात इसमें यीशु मसीह होंगे, लेकिन नहीं, ये मसीह विरोधी है, एंटी क्राइस्ट है जो इस घोड़े पर बैठा है और जिसे एक धनुष दिया गया। आप कैसे पहचान सकते हैं कि एंटी क्राइस्ट है? क्योंकि इसके हाथ में धनुष है और परमेश्वर का जो हथियार है वह है वचन, अर्थात दो धारी तलवार। जैसा कि हम पढ़ते हैं इफिसियों की किताब में कि आत्मिकता के सारे हथियार बाँध लो ताकि तुम उसके जलते हुए तीरों का सामना कर सको, है ना। तो ये जलते हुए तीर कौन छोड़ रहा है? जिसके हाथ में धनुष है, अर्थात ये मसीह विरोधी एंटी क्राइस्ट। इसके बाद हम देखते हैं चौथी आयत, फिर एक और घोड़ा निकला जो लाल रंग का था, उसके सवार को यह अधिकार दिया गया कि पृथ्वी पर से मेल उठा ले ताकि लोग एक दूसरे को वध करें, और उसे एक बड़ी तलवार दी गई। इस घोड़े के हाथ में तलवार है और इस घोड़े का जो रंग है वो लाल है, और ये घोड़ा जहाँ जहाँ से निकलेगा वहाँ से लोगों के मन में से प्रेम ख़त्म हो जाएगा, मेल उठा लिया जाएगा और लोग एक दूसरे का वध करने लगेंगे। तीसरे घोड़े के बारे में हम देखते हैं जो पांचवीं आयत में लिखा है, और एक काला घोड़ा है और मैंने उन चार प्राणियों के बीच में से एक शब्द यह कहते सुना कि दिनार का सेर भर गेहूँ और दिनार का तीन सेर जौ और तेल और दाखरस की हानि न करना। अर्थात ये जो घोड़ा है ये अकाल को और महँगाई को दर्शाता है। ये जो काला घोड़ा है तीसरा, ये जहाँ जहाँ से जाएगा वहाँ हम देखते हैं कि महँगाई और अकाल पड़ना शुरू हो जाएगा। इसके बाद हम देखते हैं आठवीं आयत, यहाँ पर इस प्रकार से लिखा है, और मैंने दृष्टि की और देखो एक पीला सा घोड़ा है और उसके सवार का नाम मृत्यु है और अधोलोक उसके पीछे पीछे है, और उन्हें पृथ्वी की एक चौथाई पर यह अधिकार दिया गया कि तलवार और अकाल, मरी और पृथ्वी के वन पशुओं के द्वारा लोगों को मार डाले। ये मृत्यु जिसका नाम हम देख सकते हैं जो कि एक चौथे घोड़े को रिप्रेजेंट कर रहा है, जो कि पीले रंग का सा एक पेल हॉर्स है, ये जहाँ जहाँ से जाएगा वहाँ आप देखेंगे कि तलवार, अकाल, मरी और इवन पृथ्वी के वन पशुओं के द्वारा लोगों के मारे जाने की घटनाएँ आपको सुनाई देंगी। आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि 2011 में जब हुस्नी मुबारक को हटाने के लिए कायरो में जब प्रदर्शन शुरू हुए, तब वहाँ पर एक अच्छी कह सकते हैं रेपुटेटेड न्यूज़ चैनल ने जब कवरेज की तो उस कवरेज के दौरान ये जो पीला घोड़ा है, ये कैमरे में कैप्चर हुआ। इसकी इमेज भी मैं इस वीडियो के साथ आपको भेज रहा हूँ। साथ में इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लिंक को भी, वीडियो लिंक को भी देख सकते हैं, जहाँ पर आप उस पीले घोड़े को, जहाँ दंगे हो रहे हैं, उनके बीच में से गुजरता हुआ आप देख सकते हैं, जो कि धीरे धीरे आसमान की ओर चढ़ता चला गया। प्रभु यीशु मसीह आपको इन वचनों के द्वारा तैयार करे कि हम उस समय में आ गए हैं जहाँ पृथ्वी अपनी आखिरी साँसें ले रही है और प्रभु यीशु मसीह का जो आगमन है वो बहुत निकट है। आप चिंता नहीं करें कि आपके बच्चे के भविष्य के बारे में, आपकी जॉब के बारे में, आपके रिश्तों के बारे में बहुत ज़्यादा सोचने का समय नहीं है। बाइबल में लिखा है कि जो भी तेरे पास है तो उसे थामे रह और विश्वास में बना रहे, क्योंकि उसका आना शीघ्र ही होने वाला है। प्रभु यीशु मसीह इन वचनों के द्वारा आपको आशीषित करे। और मैं इस वीडियो के यूट्यूब वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक को भी भेजूँगा, आप उस लिंक को ज़रूर एक्सेस करें। आपको वो वीडियो भी अच्छे से दिखाई देगा जिसमें पीला घोड़ा आप देख सकते हैं कि जहाँ जहाँ से वो जा रहे हैं वहाँ वहाँ दंगे और मरी फैलती चली जा रही है। प्रेज द लॉर्ड. प्रभु यीशु इस वचन के द्वारा आपको आशीषित करें। आमीन।